Welcome to lecture 4 on Post-Independence Era, Jammu and Kashmir on the Path of Modernization. This is the fourth lecture of class 10th History, chapter 6. This is taken from revised textbook. Dear viewers, अभी तक हमने मॉडर्नाइजेशन का पहला फ़ेज़ कंप्लीटली पढ़ा है और सेकंड फ़ेज़ पे हम एक वीडियो अपलोड कर चुके हैं। सेकंड फ़ेज़ का ये पार्ट टू है जिसमें हम कंटिन्यू करेंगे। तो सेकंड फ़ेज़ में हम पहुँचे थे कि सादिक जो है, गुलाम मोहम्मद सादिक, उसने कौन से स्टेप्स उठाए थे वो हम पढ़ चुके हैं। वो हम वीडियो लेक्चर थ्री में पढ़ चुके हैं। तो यहाँ पे हम देखेंगे जब सादिक दिसंबर 11 1971 को इंतकाल कर जाते हैं, उसके बाद सईद मीर कासिम बनते हैं chief minister Jammu and Kashmir के। ठीक है? 1971 में सईद मीर कासिम की, सईद मीर कासिम जो है, वो बनते हैं chief minister of Jammu and Kashmir. कब बनती है? दिसंबर 12 1971 में। आपको याद रखना है, सईद मीर कासिम जो था, ये गुलाम मोहम्मद सादिक का एक कलीग था और कैबिनेट में मिनिस्टर था। अब <clears throat> मीर कासिम की हुकूमत में क्या किया जाता है, जो काफ़ी लॉन्ग टर्म एग्रीकल्चरल, इंडस्ट्रियल और hydro electric power projects, agricultural projects, industrial projects start किए गए होते हैं बख्शी गुलाम मोहम्मद के टाइम पे, या स्टार्ट किए गए हैं गुलाम मोहम्मद सादिक के टाइम में, वो मीर कासिम के टाइम में कंप्लीट हुए। ठीक है? तो मीर कासिम जब हुकूमत कर रहे थे, इसी टाइम में मीन वाइल इसी टाइम में दूसरी तरफ़ क्या हो रहा था? कन्वर्सेशन चल रही थी, बातचीत चल रही थी between Sheikh Abdullah and Indian government. ठीक है? तो ये शेख अब्दुल्ला और इंडियन गवर्नमेंट के दरमियान क्यों बातचीत चल रही थी? आपको पता है 1953 में शेख मोहम्मद अब्दुल्ला को अरेस्ट किया जाता है, उसको जेल में भर दिया जाता है। तो 1971 में क्या होता है, बात इस 1971 के बाद क्या होता है, बातचीत चलती है हिंदुस्तान की गवर्नमेंट और शेख मोहम्मद अब्दुल्ला के दरमियान। ठीक है, कंप्रोमाइज़ करने की कोशिश की जाती है। तो रिजल्ट क्या आता है, इसका रिजल्ट आता है एक एग्रीमेंट साइन होता है। ठीक है, शेख मोहम्मद अब्दुल्ला और प्राइम मिनिस्टर जो थी इंडिया की इंदिरा गांधी, इंदिरा गांधी और शेख मोहम्मद अब्दुल्ला के दरमियान एक एग्रीमेंट होता है, कंप्रोमाइज़ होता है, पैक्ट होता है, और इस पैक्ट को हम कहते हैं इंदिरा शेख एकॉर्ड या इंदिरा अब्दुल्ला एकॉर्ड भी कहा जाता है या इंदिरा शेख एकॉर्ड भी कहा जाता है। भाई इंदिरा शेख एकॉर्ड जो है ये किस किस के दरमियान साइन हुआ? शेख मोहम्मद अब्दुल्ला और इंदिरा गांधी, जो प्राइम मिनिस्टर थी हिंदुस्तान की, इन दोनों के दरमियान एग्रीमेंट होता है। ठीक है, कब होता है? ऑन नवंबर 13 1974 और इस एग्रीमेंट को हम कहते हैं इंदिरा शेख एकॉर्ड। ठीक है, तो ये ऑब्जेक्टिव कंफर्म एग्जाम में आ सकता, काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं कि ये आ जाए एग्जाम में। अब इस एकॉर्ड के तहत क्या किया जाता है, यानी ये एग्रीमेंट किस चीज़ पे था? सबसे पहले Sheikh Abdullah he gave up political stance of self determination and autonomous status. जिस चीज़ की वो बात कर रहा था ना, जिस चीज़ पे उसको अरेस्ट किया गया था, वो कह रहा था कि कश्मीर के लोगों को हक है खुद डिसाइड करेंगे कि या वो आज़ाद रहेंगे या इंडिया ज्वाइन करेंगे या पाकिस्तान ज्वाइन करेंगे। इसे सेल्फ डिटर्मिनेशन कहते हैं। ठीक है, तो सेल्फ डिटर्मिनेशन का, खुद डिटरमाइन करने का जो जो स्टांस था कि हम खुद डिसाइड करेंगे, अब्दुल्ला ने, शेख अब्दुल्ला ने ये बात वापस ली, कहा भाई हम इंडिया के साथ हैं तो हैं कंफर्म। ठीक है, और ऑटोनॉमस स्टेटस की जब वो बात कर रहा था कि कश्मीर का एक ऑटोनॉमस स्टेटस होगा, इस चीज़ की डिमांड कर रहा था, ये दोनों डिमांड्स इसने छोड़ दी इस एग्रीमेंट के तहत। एज ए रिजल्ट ये प्रिजन से रिलीज कर दिया गया। ठीक है, शेख अब्दुल्ला ने कहा भाई चलो न तो मैं सेल्फ डिटर्मिनेशन की बात करूंगा अब और ना ही ऑटोनॉमस स्टेटस की बात करूंगा, ये दोनों डिमांड्स मैं छोड़ देता हूं, और इंडिया की गवर्नमेंट ने इसको प्रिजन से, जेल से रिहा कर दिया। अब इंदिरा अब्दुल्ला एकॉर्ड के बाद जब शेख मोहम्मद अब्दुल्ला जेल से रिहा होते हैं, फिर क्या होता है? फिर शेख मोहम्मद अब्दुल्ला बनाया जाता है कश्मीर का चीफ मिनिस्टर। ठीक है, जब जेल में गए थे 1953 में एज प्राइम मिनिस्टर, उस टाइम प्राइम मिनिस्टर थे। अब 1953 के बाद 1975 में इनको बनाया जाता है प्राइम मिनिस्टर। ठीक है, सॉरी चीफ मिनिस्टर। अब चीफ मिनिस्टर बनते हैं ये Jammu and Kashmir के, क्योंकि 1965 में चीफ प्राइम मिनिस्टर का नॉमेनक्लेचर चेंज कर दिया गया था चीफ मिनिस्टर। 1965 तक कश्मीर का जो हेड होता था, लीडर होता था, रूलर होता था, वो प्राइम मिनिस्टर होता था। 1965 में इसका नाम कर दिया गया चीफ मिनिस्टर। अब जब शेख मोहम्मद अब्दुल्ला को रिलीज किया जाता है 1973 में, फिर फरवरी फिर फरवरी 25 1975 को इसको बनाया जाता है chief minister of Jammu and Kashmir. और ये चीफ मिनिस्टर ही रहते हैं Jammu and Kashmir के, कब तक? 1982 तक। और 1982 में शेख मोहम्मद अब्दुल्ला इंतकाल कर जाते हैं, इस दुनिया से चल बसे। ठीक है, कब? 1982 में। तो ये डेथ डेट है किनका? शेख मोहम्मद अब्दुल्ला का।
तो 1975 से 1982 तक वो चीफ मिनिस्टर रहते हैं कश्मीर के और इंतकाल करने तक चीफ मिनिस्टर ही थे। और इनका जो जेल से बाहर आने के बाद फोकस रहा वो था कि यहाँ एडमिनिस्ट्रेशन को स्ट्रीम लाइन किया जाए, सही दिशा में इसको लाया जाए, पटरी पे लाया जाए और इकोनॉमिक और जो economic reforms, cultural reforms, social reforms यहाँ पे कश्मीर में लाए जाए, यही इसका फोकस रहा जब 1975 में वो प्राइम मिनिस्टर बन सॉरी चीफ मिनिस्टर बना अप टू 1982। अब जब शेख मोहम्मद अब्दुल्ला इस दुनिया से चले गए, जब वो मर गए, तो उसके बाद क्या हुआ, उसका बेटा जिसका नाम है फारूक अब्दुल्ला, वो नई गवर्नमेंट बनाता है और 1983 में वो चीफ मिनिस्टर बनता है। ठीक है, तो शेख मोहम्मद अब्दुल्ला 1982 में मर जाता है, फिर उसका बेटा फारूक अब्दुल्ला हुकूमत बनाता है और वो फारूक अब्दुल्ला बनता है कश्मीर का चीफ मिनिस्टर कब, 1983 में। और अगले ही साल इसको चेंज कर दिया जाता है, कश्मीर का जो चीफ मिनिस्टर है वो बनाया जाता है गुलाम मोहम्मद शाह को। 1984 में कश्मीर का चीफ मिनिस्टर जो है वो बनाया जाता है किसको, गुलाम मोहम्मद शाह को। लेकिन गुलाम मोहम्मद शाह की हुकूमत जो है वो ज़्यादा देर नहीं टिकी, इसको सेंट्रल गवर्नमेंट ने डिसमिस कर दिया। ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट ने डिसमिस कर दिया, कहा भाई ये गवर्नमेंट जो है ये अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन नहीं चल रही है, हुकूमत को गिरा दिया जाता है। कहाँ पे, कश्मीर में। अब जब हुकूमत को डिसमिस कर दिया, फिर कश्मीर को रखा जाता है अंडर प्रेसिडेंट्स रूल। ठीक है, कब से कब तक, from six to ninth November, from March six to November seventh 1986, यानी 6 मार्च से लेकर सात नवंबर तक, 6 मार्च से लेकर सात नवंबर तक कश्मीर को रखा जाता है under president rule. President rule होता है कश्मीर में 1986 में। कब से कब तक, कितने, मार्च से लेकर नवंबर तक, इन महीनों में रहता है कश्मीर में प्रेसिडेंट्स रूल। <clears throat> अब ये प्रेसिडेंट्स रूल क्या होता है, इसके बारे में हम पहले बात कर चुके हैं। देखो प्रेसिडेंट्स रूल क्या होता है, ये प्रेसिडेंट्स रूल आता है अंडर आर्टिकल 356 और भी आर्टिकल्स के अंडर आता है, लेकिन यहाँ पे president's rule under article 356। Article 356 मैंने आपको पहले भी कहा क्या होता है। आर्टिकल 356 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन कहता है कि अगर स्टेट गवर्नमेंट सही तरीके से अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन फंक्शन नहीं कर रही है, तो फिर जो यूनियन गवर्नमेंट है, सेंट्रल गवर्नमेंट है, वो डायरेक्ट कंट्रोल ले सकती है किसका, स्टेट गवर्नमेंट का। अब स्टेट गवर्नमेंट को हटाया और सेंट्रल गवर्नमेंट खुद रूल करेगी। अब सेंट्रल गवर्नमेंट जब खुद रूल करेगी, होगा क्या, एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी जो है, एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी मीन्स लॉज को कौन इंप्लीमेंट करेगा, अब लॉज को अब सेंट्रल गवर्नमेंट खुद एग्जीक्यूट करेगी, इंप्लीमेंट करेगी। लेकिन कैसे? सेंट्रल गवर्नमेंट का प्राइम मिनिस्टर तो नहीं आएगा ना, प्रेसिडेंट खुद नहीं आएगा स्टेट में, बल्कि वो क्या करेंगे, वो यहाँ पे चूँकि गवर्नर होता है स्टेट्स में, गवर्नर के थ्रू सेंट्रल गवर्नमेंट गवर्नर के थ्रू एग्जीक्यूट करेंगे लॉज को या चलाएँगे किसको, स्टेट को, ठीक है। इसको हम गवर्नर्स रूल भी कहते हैं, ठीक है। यानी central government through governor, governor के थ्रू स्टेट को अब कंट्रोल कर रही है। इसी पे मैंने आपको आर्टिकल 357 भी कहा था। अगर 356 आर्टिकल कहता है कि प्रेसिडेंट रूल नाफिज हो जाता है, आर्टिकल 357 कहता है कि अब लेजिस्लेटिव पावर्स भी किसके पास चले जाते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास चले जाते हैं। तो अब मेरा, मेरे कहने का मतलब क्या था, यानी जो गुलाम मोहम्मद शाह है उसकी हुकूमत डिसमिस कर दी जाती है। फिर यहाँ पे छः मार्च से लेकर सात नवंबर तक प्रेसिडेंट्स रूल नाफिज कर दिया जाता है। इसके बाद क्या होता है, इलेक्शंस कराए जाते हैं कब, मार्च 1987 में, ठीक है। मार्च 1987 में कश्मीर में इलेक्शंस होते हैं। लेकिन एक अकॉर्ड होता है, पहले एक एग्रीमेंट होता है फारूक अब्दुल्ला और राजीव गांधी के दरमियान एक एग्रीमेंट होता है। राजीव गांधी और फारूक अब्दुल्ला के दरमियान, जो प्राइम मिनिस्टर था राजीव गांधी, उसके दरमियान और फारूक अब्दुल्ला के दरमियान एक अकॉर्ड होता है, एग्रीमेंट होता है। उस एग्रीमेंट के बाद कश्मीर में इलेक्शंस होते हैं। कब होते हैं? मार्च 1987 में। अब जब इलेक्शंस यहाँ पे हुए, नेशनल कॉन्फ्रेंस, ठीक है, J K N C Jammu Kashmir national conference जो है उसने इलेक्शंस जीते और उन्होंने हुकूमत बनाई। और जब नेशनल कॉन्फ्रेंस ने हुकूमत बनाई, फारूक अब्दुल्ला जो है ये कश्मीर का चीफ मिनिस्टर बना। लेकिन ज़्यादा देर तक ये चीफ मिनिस्टर नहीं रह सका, क्योंकि 1987 के बाद 1989 में अगर हम बात करें, 1989 की बात करें, तो ये वो वक्त था जब कश्मीर में टेररिज्म फैल गया, ठीक है। तो हुआ क्या, the growing menace menace of menace of terrorism in Jammu and Kashmir led to mass exodus of Kashmiri Pandits and President's rule was once again imposed in Jammu and Kashmir from 1990 to 1996. अब होता क्या है, टेररिज्म फैल जाता है कश्मीर में, ठीक है। 1989 में कश्मीर में टेररिज्म फैल जाता है और यहाँ से जो पंडित हैं, पंडित बरादरी जो है कश्मीर की, वो यहाँ से भाग जाते हैं। Mass exodus means large numbers में कश्मीर से पंडित जो हैं वो भाग जाते हैं Jammu की ओर, बाकी जगहों की ओर। एट अ टाइम वो यहाँ से अपने घरों से निकल जाते हैं, कश्मीर से निकल जाते हैं, अपनी अपनी होमलैंड को छोड़ देते हैं। तो इसको हम कहते हैं मास एक्सोडस। कश्मीर से पंडित निकल जाते हैं, यहाँ टेररिज्म फैल जाता है और फिर से कश्मीर में प्रेसिडेंट्स रूल नाफिज कर दिया जाता है, कोई एक दो महीने के लिए नहीं बल्कि छः सालों के लिए, 1990 से लेके 1996 तक। इस टाइम में कश्मीर का जो गवर्नर रहता है उसका नाम होता है मिस्टर जगमोहन, ठीक है। जगमोहन वेरी फेमस कश्मीर हिस्ट्री में, तो नटोरियस है या फेमस है नहीं कह सकते।
तो ड्यूरिंग दिस पीरियड यानी 1990 से लेकर 1996 तक मिस्टर जगमोहन जो है उसको बनाया जाता है कश्मीर का गवर्नर। अब यहाँ पे दो टर्म्स आई, एक तो होता है मेनेस मेनेस क्या होता है? थ्रेट और डेंजर, खतरे की वो अलार्म वाली कंडीशन, ठीक है। दूसरा होता है मास एक्सोडस। मास एक्सोडस होता है एक ऐसा इवेंट जब हर कोई अपनी रहने की जगह जहाँ वो रह रहा होता है वो अपनी जगह छोड़ दे, ठीक है, अपने घरों से लोग भाग जाएं, अपने होमलैंड को छोड़ के लोग एट अ टाइम भाग जाएं, तो इसको हम कहते हैं मास एक्सोडस, ठीक है। अब 1990 से लेकर 1996 तक काफ़ी ज़्यादा टेररिज्म कश्मीर में रहता है, पंडितस यहाँ से भाग जाते हैं और गवर्नर्स रूल या प्रेसिडेंट्स रूल यहाँ पे नाफिज कर दिया जाता है। तो फिर आहिस्ता आहिस्ता फिर से इलेक्शंस होते हैं, फिर से चेंजेस आती हैं, लेकिन एक डेवलपमेंट जो आपको पढ़नी है वो होता है पीडीपी और कांग्रेस की कोalition गवर्नमेंट जब बनाई जाती है। जब 2005 में, ठीक है, 2005 में क्या होता है, पीडीपी पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी और इंडियन नेशनल कांग्रेस, इनकी जब कोalition हुकूमत बनती है, एक अहम स्टेप वो उठाते हैं। स्टेप क्या उठाता है, इस टाइम में आठ नए डिस्ट्रिक्ट्स Jammu Kashmir में क्रिएट किए जाते हैं। आठ नए डिस्ट्रिक्ट्स क्रिएट किए जाते हैं, चार डिस्ट्रिक्ट्स Jammu में क्रिएट किए जाते हैं और चार कश्मीर में। अब Jammu में कौन कौन सा डिस्ट्रिक्ट किया क्रिएट किया जाता है, वो होता है किश्तवाड़, रियासी, सांबा और रामबन, ठीक है। ये पहले बाकी डिस्ट्रिक्ट्स के साथ अटैच थे, अब इनको अलग डिस्ट्रिक्ट्स का दर्जा दिया जाता है। और कश्मीर में कौन से चार डिस्ट्रिक्ट क्रिएट किए जाते हैं, वो होता है बांडीपोरा, शोपियान, कुलगाम एंड गांदरबल। ये नए चार डिस्ट्रिक्ट्स थे। तो 2005 में जो डेवलपमेंट हुई वो ये था, नए आठ डिस्ट्रिक्ट्स क्रिएट किए गए, ठीक है। इस टाइम पे कश्मीर में Jammu Kashmir लद्दाख सब लेके सिर्फ 14 डिस्ट्रिक्ट्स थे। जब आठ नए क्रिएट किए जाते हैं तो 22 डिस्ट्रिक्ट्स रहे। फिर आज अगर हम बात करें, आज जब यूनियन टेरिटरी है Jammu and Kashmir, 20 ही डिस्ट्रिक्ट्स हैं, 10 Jammu में है, 10 कश्मीर में है। तो उस टाइम पे जब लद्दाख भी साथ था तो 22 डिस्ट्रिक्ट्स थे। और आठ आठ डिस्ट्रिक्ट्स कब क्रिएट किए गए, 2005 में। वो आठ डिस्ट्रिक्ट्स कौन है, यहाँ पे मैंने नाम बता दिया। अब इस तरह फेज़ टू जो है ये कंप्लीट हुआ हमारा। नेक्स्ट वीडियो में हम फेज़ थ्री, एक ही वीडियो में वो कंप्लीट होगा। नेक्स्ट वीडियो हम फेज़ थ्री डिस्कस करेंगे और फेज़ थ्री में हमें पढ़ना है Jammu and Kashmir reorganisation act जो 2019 में पास किया गया, उससे कौन सी चेंजेस कश्मीर की एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम में, कश्मीर की हिस्ट्री में आती हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आई, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और बाकी स्टूडेंट्स के साथ भी शेयर कीजिए। Thank you for watching this video.